अभी हमने सुना कि किस प्रकार लंबी लंबी रस्सियों की वजह से हीरा मोती दोनों गया द्वारा पकड़ लिए जाते हैं। पर छात्रों, उनका स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए जो संघर्ष है वो यहीं ख़त्म नहीं होता है। अगले दिन फिर से उन्हें सूखा चारा मिलता है, लेकिन शाम के समय भैरव की नन्ही लड़की दो रोटियां लेकर आती है और रोटियां खाकर हीरा मोती की जो आत्मा है वो प्रसन्न हो जाती है। जो छोटी लड़की है वो गया के घर में रहती है और उसको हीरा मोती के साथ सहानुभूति है। वह उनका बहुत ध्यान रखती थी। गया उनसे ज़बरदस्ती काम लेता था और उनको खाने के लिए भी सूखा चारा देता था, तो यह देखकर जो वो छोटी लड़की है उसको बहुत दुख लगता था। स्वाभिमानी हीरा मोती उसको जब चारे को नहीं खाते थे तो छोटी लड़की चुपचाप उन्हें आकर एक एक रोटी खिला जाती थी। उन छोटी छोटी रोटियों से उन दोनों बैलों की भूख तो नहीं मिटती, परंतु मन संतुष्ट हो जाता था, क्योंकि वो जो रोटियां हैं वो वह प्यार से खिलाकर जाती थी और प्यार से जो खाना मिलता है वो हम थोड़ा ही खाकर हमारा मन संतुष्ट हो जाता है। और दोनों बैलों को पता चला कि नन्ही लड़की की माँ मर चुकी है, इसलिए सौतेली माँ उसे बहुत परेशान करती है। मोती का तो दिल किया कि भैरों को या उसकी नई पत्नी को उठाकर पटक दे, परंतु लड़की का स्नेह याद करके चुप हो जाते थे। एक दिन रात में उन्होंने रस्सी तुड़ाकर भागने की योजना भी बना डाली। वे अपनी रस्सी को कमज़ोर करने के लिए उसको चबाने लगे, परंतु तभी नन्ही लड़की ने आकर दोनों की रस्सियां खोल दी। लेकिन बैल लड़की के प्यार के कारण भाग नहीं, भागना नहीं चाहते थे। मगर लड़की ने शोर मचाया, फूफा बैल भागे जा रहे हैं, दादा भागो भागो। अब हीरा मोती ने आओ देखा ना ताओ भाग पड़े। गया ने उनका पीछा भी किया। गांव के और लोग और लोगों ने भी उनका पीछा किया और उनके पीछे पीछे भागे, मगर दोनों रास्ता भटक गए। नए नए गांव पार करते हुए दोनों एक खेत के किनारे पहुंच गए। वो मटर का खेत था। दोनों ने खूब छक के मटर खाई। मस्ती में आकर दोनों कुलेल करने लगे। अचानक सामने देखा कि बहुत बड़ा सांड आ रहा है। दोनों डर गए कि अरे इससे कैसे मुकाबला करेंगे। हीरा ने मोती को सलाह दी कि दोनों उस पर मिलकर आक्रमण करेंगे। उन्होंने यही किया। सांड एक पर सींग चलाता तो दूसरा उसके पेट में अपने सींग घुसेड़ देता। सांड को दो दो शत्रुओं से लड़ने की आदत नहीं थी, इसलिए बेदम होकर गिर पड़ा। दोनों ने उस पर दया की और उसे छोड़ दिया। यहाँ हम देखते हैं कि किस प्रकार हीरा मोती दोनों बैलों ने संगठित होकर अपने शत्रु के छक्के छुड़ा दिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे भारतीयों ने अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए। साथ ही साथ हम यह भी देखते हैं कि दोनों बैल बहुत ही दयालु हैं, क्योंकि उन्होंने हीरा मोती को, हीरा मोती ने उन सांड को छोड़ दिया।
विजय के नशे में दोनों झूमने लगे। सामने मटर का खेत था, मोती उसमें घुस गया। अभी मटर खाने शुरू ही किए थे कि दो आदमी लाठियाँ लेकर आ गए। हीरा तो भाग गया, परंतु मोती कीचड़ में फंस गया। हीरा ने मोती को फंसा देखा तो वापस लौट आया। यहाँ हम देखते हैं कि किस प्रकार से एक जो मित्र है वो दूसरे मित्र की परवाह करता है। रखवालों ने दोनों को पकड़ लिया और कांजी हाउस में बंद कर दिया। कांजी हाउस अर्थात मवेशी खाना, जहाँ पर लावारिस पशुओं को रखा जाता है। कांजी हाउस में उन्हें दिन भर खाने को कुछ नहीं मिलता। वहाँ पहले से ही कई भैंसे, बकरियाँ, घोड़े और गधे थे। सभी के सभी भूखे प्यासे और मुर्दों की तरह पड़े रहते थे। भूख के मारे हीरा मोती ने मिट्टी की दीवार चाटनी शुरू कर दी, मगर उनके मन में विद्रोह की ज्वाला भड़क उठी। उन्होंने बाड़े की कच्ची दीवार पर अपने नुकीले सींगों से वार किया। हर वार में मिट्टी थोड़ी थोड़ी गिर जाती थी। इतने में जो चौकीदार है वहाँ का, वो लालटेन लेकर वहाँ आता है और हीरा का उज्जड़पन देखकर उसको डंडे मारता और उसको फिर मोटी रस्सी से बाँध देता है। मोती उसको चिढ़ाने लगता है अपने दोस्त को। हीरा जवाब देता है, बंद गए तो क्या हुआ, अगर दीवार टूट जाती तो कहीं जाने आज़ाद हो जाती। अब यह बात सुनकर तो मोती को भी जोश आ जाता है। उसने बड़े जोश से दीवार में सींग मारा। दो घंटे की जोर आजमाइश के बाद लगभग आधी दीवार गिरा दी गई। अब क्या था, टूटी दीवार देखकर जानवरों की जान में जान आ गई। सबसे पहले घोड़ियां भाग निकली, फिर बकरियां भागी और फिर भैंसें भागी। गधे वहीं खड़े रहे। अरे भाई गधे हैं ना, इसलिए खड़े रहे। भागने का मौका मिला तो भी नहीं भागे और बल्कि बोले भागने का क्या फ़ायदा, पकड़े जाएंगे। मोती ने सींग मार मार कर उन्हें भगाया, लेकिन हीरा रस्सी से बंधा हुआ था, सो मोती भी अकेला नहीं भागा। उसने कहा कोई बात नहीं, अगर हम पकड़े जाएंगे तो दोनों ही पकड़े जाएंगे, पिटाई खाएंगे तो दोनों ही पिटाई खाएंगे। मोती बोला मैं विपत्ति में अपने मित्र को अलग नहीं कर सकता। सो हीरा मोती वहीं रह गए। अब सुबह हुई, कांजी हाउस के कर्मचारियों में खलबली मच गई ये देख के कि अरे सारे के सारे पशु तो भाग निकले हैं। उन्होंने हीरा मोती की खूब मरम्मत की और उन्हें मोटी रस्सियों से बांध दिया। और अब जब कांजी हाउस के कर्मचारियों ने उन्हें वहाँ बांध दिया तो वो एक हफ्ते तक वहीं बंधे रहे और उन्हें कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं दिया गया। हीरा मोती बहुत दिनों तक भूखे प्यासे रखे गए थे। कांजी हाउस के मालिक ने उन्हें पानी दिखाने के सिवाय कुछ नहीं दिया। इस कारण वे मरियल से लगने लगे थे।
उनकी हड्डियाँ निकल आई थी और इस कारण उन्हें मृतक बैल ठीक ही ठीक ही कहा गया है। दड़ियल आदमी पेशे से कसाई था। वह हीरा मोती के कुलों में उंगलियाँ गोद गोद कर उनके मांस को टटोल रहा था। उसके कारण हीरा मोती भयभीत हो गए। उन्हें साफ़ प्रतीत होने लगा कि अब वे कसाई के हाथों में पड़ने वाले हैं, उनका वध होने वाला है। हीरा मोती कसाई के हाथों में पड़े हुए थे। उनके सिर पर मौत का साया मंडरा रहा था। वे कई दिनों से भूखे प्यासे थे। दूसरी ओर स्वतंत्र पशुओं का समूह था। उस समूह के जानवर प्रसन्न थे, हरे भरे थे, आराम से चल रहे थे और स्वतंत्रता का सुख भोग कर रहे थे। हीरा मोती जो हैं हीरा मोती के इस दृश्य को हम स्वतंत्रता आंदोलन के दृश्य से जोड़ सकते हैं। तो हमें पता चलेगा कि हीरा मोती स्वतंत्रता सेनानी हैं, जो स्वतंत्रता के लिए जी जान लगा रहे हैं। वे हर संकट झेल रहे हैं। दूसरी ओर प्रसन्न पशुओं का समूह स्वतंत्रता की भावना से शून्य सुख भोग में मस्त है। उन्हें न आज़ादी का बोध है, न स्वतंत्रता आंदोलन की परवाह है। अचानक ही हीरा मोती को लगा, अरे, ये रास्ते तो उनके जाने पहचाने हैं। अब यह सोचकर कि उनके मालिक का घर, उनके मालिक के गाँव का रास्ता है, उनके दुर्बल शरीरों में जान आ गई। जल्दी ही झुर्री का घर भी नज़दीक आ गया। अब उन्होंने तेज़ी से भागना शुरू करा और वो अपने थान पर पहुँच गए। झुर्री ने उन्हें देखा तो गले से लगा लिया। बैल भी झुर्री का हाथ चाटने लगे। दड़ियल कसाई ने बैल की रस्सियाँ पकड़ ली। झुर्री ने कहा, ये बैल मेरे हैं। कसाई बोला, मैं इन्हें नीलामी से लाया हूँ। वह बैलों को ज़बरदस्ती ले जाने लगा। मोती ने उसी पर सींग चला दिया। दड़ियल भागा। मोती ने उसे और भगाया और गाँव से दूर खदेड़ दिया। झुर्री ने निहाल होकर नादों में खली, भूसा, चोकर और दाना भर दिया। दोनों मित्र खाने लगे। गाँव में उछाह छा गया। उछाह मतलब उत्साह। सब लोग खुश हो गए और मालकिन ने भी आकर उन दोनों के माथे चूम लिए। इस प्रकार ये जो हमने पाठ पढ़ा है, दो Bellon Ki Katha, अब हम ये देखते हैं कि इस पाठ से हमने क्या सीखा। इस पाठ से हमने सीखा कि पशुओं के प्रति, अब हम देखते हैं कि इस पाठ से हमने क्या सीखा। इस पाठ से हमने सीखा कि हमें पशुओं के प्रति अपनत्व की भावना होनी चाहिए। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए संघर्ष करना हमारा कर्तव्य है। हमें मित्रता निभानी चाहिए, स्त्रियों का सम्मान करना चाहिए और हमारे मन में परोपकार की भावना होनी चाहिए। हमें अत्याचार का विरोध करना चाहिए और संगठित होकर रहना चाहिए।